Hello everyone, my name is Abhay Chittod and today I am going to teach you in this session bases. Last session में मैंने आपको समझाया था एसिड के बारे में और आज इस लेक्चर में लेकर आया हूँ बेसिस के बारे में। ओके, तो बेसिस क्या है? बेसिस ऐसे केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं जो कि वो उनका जो टेस्ट होता है वो क्या होता है? बिटर होता है। Okay, bases are the chemical opposite of acid. जो बेसिस होते हैं वो एसिड के जस्ट अपोजिट केमिकल्स होते हैं। A base is a chemical substance which can be neutralize an acid. जो बेस जो होते हैं वो क्या है कि किसी भी एसिड को न्यूट्रलाइज कर सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल बताऊं मैं, sodium hydroxide, sodium, sodium oxide, calcium oxide etcetera, ये सारे के सारे बेस के ही एग्जांपल हैं। Okay, move ahead. Water soluble bases, actually जितने भी वाटर सॉल्युबल बेसिस होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? एल्कलीज कहते हैं। Most of the bases do not dissolve in the water but some bases dissolve in water. बहुत से जो है कि बेसिस होते हैं जो कि वाटर में डिजॉल्व नहीं होते हैं, बट कुछ जो बेसिस होते हैं वो वाटर में डिजॉल्व हो जाते हैं। जो भी बेसिस हैं जो कि वाटर में डिजॉल्व हो जाते हैं उन्हें हम कहते हैं वाटर सॉल्युबल या फिर alkali bases. Okay, those bases which dissolve in water without any chemical reaction have a special, have a special name, they are called alkali. मैंने अभी समझाया आपको। Thus, a base which is soluble in water is called alkali. जो भी बेस होते हैं जो कि वाटर में डिजॉल्व हो सकते हैं उन्हें हम कहते हैं एल्कली। ओके, मूव अहेड। अभी है strong and weak, weak base. Strong और वीक बेस क्या होते हैं? Strong base, a base which completely ionizes in water thus produces a large amount of hydroxide ion is called a strong base. Strong base एक ऐसा सब्सटेंस होता है या ऐसा केमिकल होता है जो है कि वाटर में डिज़ोल्व करने पर टोटली या फिर कम्प्लीटली आयोनाइज हो जाता है और जो कि प्रोड्यूस करता है large amount of hydroxide ion. ठीक है, हाइड्रोक्साइड आयन जो है कि लार्ज अमाउंट में प्रोड्यूस करने वाला जो सब्सटेंस होता है उसे हम कहते हैं क्या? Strong base. अभी है weak base. A base which is partially ionized in water and thus produces a small amount of hydroxide ion is called weak base. Weak base होता है ऐसे, ऐसा बेस जिसे जो है कि वाटर में डिजॉल्व करने पर वो पार्शियली आयोनाइज होता है, टोटली आयोनाइज नहीं होता है, कंप्लीटली आयोनाइज नहीं होता, वो पार्शियली आयोनाइज होता है, उसे हम कहते हैं वीक बेस, जो कि जो है हाइड्रोक्साइड आयन जो है कि कम क्वांटिटी में प्रोड्यूस करता है। ओके, जैसे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड हुआ, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड हुआ एटसेट्रा, ये जो है ये क्या स्ट्रॉन्ग बेस हैं। जैसे वीक बेस हो गया, अमोनियम हाइड्रोक्साइड हो गया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हो गया, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड हो गया एटसेट्रा, ये क्या है? ये वीक बेस है। Okay, move ahead.
अभी आती है प्रॉपर्टीज़ ऑफ बेसिस। बेसिस की प्रॉपर्टीज़ होती हैं। बेसिस है बेटर टेस्ट। जो बेसिस का, जो बेसिस, जो बेस होते हैं उनका जो टेस्ट होता है क्या होता है, वो कड़वा होता है, ठीक है। Bases feel soapy to touch. Base को टच करने पर क्या है, सोपी सा लगता है, मतलब साबुन टाइप का लगता है, ऐसा लगता है चिकना टाइप का, okay. Base turn red litmus to blue. जो बेसिस होते हैं वो क्या करते हैं, रेड लिटमस को ब्लू में चेंज कर देते हैं। Bases conduct electricity in solution, they are electrolytes. जो बेस होते हैं वो भी क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं। क्यों? क्योंकि they are electrolytes. Next, bases react with some metals to form hydrogen gas. यदि जो बेस होता है किसी भी मेटल के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनाता है, वो हाइड्रोजन गैस बनाता है, ठीक है। All the metal do not react with base to form salt and hydrogen gas. जितने भी मेटल हैं सारे के सारे मेटल जो है कि बेस से रिएक्ट नहीं करते, कुछ ही जो है कि बेस से रिएक्ट करते हैं। ओके, इज दैट क्लियर? जो कि जितने भी मेटल जो है कि बेस के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो क्या देते हैं, सॉल्ट देते हैं और हाइड्रोजन गैस देते हैं। Okay, move ahead. Base react with acid to form salt and water. यदि बेस किसी एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो क्या देता है, वो सॉल्ट देता है और क्या देता है, वाटर देता है। इसका मतलब यदि बेस को मैं किसी एसिड के साथ रिएक्ट करवा दूं तो ये कौन सी रिएक्शन हो जाएगी, ये, ये हो जाएगी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। ओके, जैसे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया, मैंने क्या कर दिया, इसको सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करवा दिया तो क्या देता है, ये सोडियम सल्फेट देता है, जो कि क्या एक सॉल्ट है, और क्या देता है, वाटर देता है। यहाँ एक्चुअली ये मिस्टेक हो गई है, यहाँ ये वाटर, ओके, वाटर की स्पेलिंग ये डब्ल्यू का एक्स्ट्रा लग गया। Okay, move ahead. When an acid and base combine, then the real neutralization reaction occurs due to combination of, sorry, of hydrogen ion present in acid and hydroxide ion present in base to form water. ठीक है, is that clear? Hydrogen ion, जैसे कि जो बेस होता है वो क्या देता है, वो हाइड्रोक्साइड आयन देता है। बेस क्या देता है, हाइड्रोक्साइड आयन देगा बेस, हम्म, और जो एसिड है वो क्या देगा, वो हाइड्रोजन आयन देगा। यदि हाइड्रोजन आयन हाइड्रोक्साइड आयन के साथ बॉन्ड बनाएगा तो क्या देता है, वो वाटर देता है। इज दैट क्लियर? ठीक है, तभी तो है यदि किसी बेस को या किसी एसिड, किसी बेस को या किसी एसिड के साथ रिएक्ट करवाया जाता है तो क्या मिलता है हमें, हमें मिलता है salt plus water. Okay, move ahead. Base react with non metal oxide to form salt and water. यदि जो बेस है किसी नॉन मेटल ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करता है तो क्या देता है, सॉल्ट प्लस वाटर देता है। ठीक है, जैसे कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, यदि मैं उसे मैं कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करवाता हूँ, क्या है ये कार्बन डाइऑक्साइड नॉन मेटल ही तो है, ठीक है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करवाता हूँ तो क्या मिलता है मुझे, calcium carbonate plus water. Okay, calcium carbonate एक सॉल्ट है और वाटर न्यूट्रल है। Okay, move ahead.
Uses of bases, अब बेसिस के यूज़ क्या हैं? Sodium hydroxide is used in the manufacturing of soap and synthetic fibre called rayon. जो सोडियम हाइड्रोक्साइड जो होता है वो जो है सोप को बनाने में और सिंथेटिक फाइबर को बनाने में, जैसे कि रेयन वगैरह जो हो गया, उसमें मदद करता है सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। Many मैग्नी-, uh, calcium hydroxide is used in the manufacture of bleaching powder. जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है वो जो है ब्लीचिंग पाउडर को बनाने में मदद करता है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की मदद से जो है कि हमें ब्लीचिंग पाउडर मिलता है। Magnesium hydroxide is used as an antacid to neutralize excess acid in the stomach and cure indigestion. जो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है वो एज अ एंटासिड की तरह यूज़ किया जाता है। एंटासिड का मतलब ऐसा नहीं है कि ये जो चींटी के एसिड होता है, नो। एंटासिड का मतलब ये है कि anti acid, anti acid to neutralize excess acid in stomach. हमारे पेट में जो है कि एक्सेस जो है कि स्ट-, वो हो जाता है एसिड, एसिड एक्सेस, एक्स, एसिड की जो है कि क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है, तो जिसके कारण क्या है हमें एसिडिटी हो जाती है। तो हमें जो है कि मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड पीने से क्या है कि क्या हो जाता है, हमारे जो पेट का जो है, अ, जो क्या कहते हैं उसे, अ, जो हमारे पेट में जो है कि वो हो जाती है ना, वो कम हो जाती है, ठीक है। अभी है sodium carbonate is used as washing soda and for softening hard water. जो सोडियम कार्बोनेट है वो जो है कि स्व-, वॉशिंग सोडा की तरह यूज़ किया जाता है और हार्ड वाटर को भी सॉफ्ट करने में मदद करता है, ठीक है। Sodium hydrogen carbonate is used as baking soda in cooking food for making baking powders as an antacid to cure indigestion and in soda acid fire extinguishers. जो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है, जो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है, ये रहा सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो है वो एज अ बेकिंग सोडा की तरह यूज़ किया जाता है फूड पकाने के लिए, ठीक है। फॉर मेकिंग बेकिंग पाउडर, और बेकिंग पाउडर बनाने के लिए भी क्या है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का यूज़ होता है बेकिंग पाउडर, ठीक है, एज एन एंटासिड, ठीक है। अभी मैंने समझाया एंटासिड का मतलब क्या है, move ahead. Strength of acid and base solution pH scale. अभी हम पढ़ेंगे एसिड और बेस की स्ट्रेंथ क्या होती है, एसिड और बेस सॉल्यूशन की स्ट्रेंथ क्या होती है, ठीक है। In pure water the concentration of hydrogen ions are equal. जो प्योर वाटर होता है उसके अंदर जो है कि हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन इक्वल होती है, ठीक है। Acidic solution have excess of hydrogen ion, बिल्कुल सटीक बात है। जो एसिड होते हैं, एसिडिक जो सॉल्यूशन होते हैं उनके पास हाइड्रोजन आयन ज़्यादा होते हैं और जो बेसिक सॉल्यूशन होते हैं उनके पास हाइड्रोक्साइड आयन ज़्यादा होते हैं, ठीक है। The pH of a solution is inversely proportional to the concentration of the hydrogen ion in it. जो पीएच की वैल्यू होती है वह इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके, हाइड्रोजन आयन के, हाइड्रोजन आयन के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। इसका मतलब ये हो गया यदि एसिडिक, यदि कोई भी सब्सटेंस है यदि वो ज़्यादा एसिडिक है तो पीएच की वैल्यू क्या होगी, कम होगी, ठीक है। यदि यदि जो है कि एसिड की जो है कि एसिड की जो एसिड जो है स्ट्रॉन्ग ज़्यादा है, ठीक है, तो उसकी पीएच वैल्यू कम होगी। जितना, जितना स्ट्रॉन्ग एसिड होगा उतनी ही उसकी पीएच वैल्यू कम होगी, ठीक है, ये बताना चाह रहा है। The strength of an acid और base is measured called the pH scale has value from 0 to 14। Acid और बेस की स्ट्रेंथ को नापने के लिए जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है उसे हम कहते हैं पीएच स्केल, ठीक है। न्यूट्रल सब्सटेंस का जो पीएच होता है वो होता है एग्जैक्टली सेवन, एग्जैक्टली सेवन होता है किसका, न्यूट्रल सब्सटेंस का। एसिड, एसिड जो सब्सटेंस होते हैं उनकी जो पीएच वैल्यू होती है वो लेस देन सेवन होती है, और बेसिक सोल्यूशन की जो पीएच वैल्यू है वो मोर देन सेवन हो जाएगा, ठीक है। और यदि higher the pH value stronger the base, यदि जितनी ज़्यादा पीएच स्केल की वैल्यू ज़्यादा, जितनी ज़्यादा जो है कि पीएच, पीएच, पीएच स्केल की वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी उतना ही वो स्ट्रॉन्ग बेस होगा, और जितनी पीएच वैल्यू जो है कि जितनी लोअर होगी उतना ही स्ट्रॉन्ग वो एसिड होगा, ठीक है। Is that clear? अभी आता है यूनिवर्सल इंडिकेटर, ठीक है। यूनिवर्सल इंडिकेटर क्या होता है? The common indicators can not tell us the relative strength of acid और बेसिस। जो कॉमन इंडिकेटर्स होते हैं वो हमें ये तो बत-, ये नहीं बता सकते कि जो है कि कोई भी एसिड कितना स्ट्रॉन्ग है या वीक है, कोई भी बेस कितना स्ट्रॉन्ग या वीक है। जो कॉमन इंडिकेटर होते हैं वो बस ये बताते हैं कि वो एसिड है और वो बेस है, ठीक है। हमें स्ट्रेंथ नहीं पता करते, बट यूनिवर्सल इंडिकेटर के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, हम ये भी पता लगा सकते हैं जो है कि कोई भी सब्सटेंस कितना एसिडिक है, कितना स्ट्रॉन्ग है, कितना स्ट्रॉन्ग एसिड है या फिर कितना वीक एसिड है, ठीक है। Water will water will produce a green colour with universal indicator. जो वाटर है वो ग्रीन कलर प्रोड्यूस, प्रोड्यूस करता है किसके साथ, यूनिवर्सल इंडिकेटर के साथ, ठीक है। अभी importance of pH in everyday life. Everyday life में पीएच की क्या इंपॉर्टेंस है? pH in our digestive system, बिल्कुल सटीक बात है। पीएच जो है कि हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कैसे? क्योंकि हमारे पेट में कभी कभार जो है कि एसिडिटी इंक्रीज़ हो जाती है, बढ़ जाती है, तो क्या हो जाता है, हमें, हमें वॉमिटिंग आने लग जाती है या फिर हमारे पेट में थोड़ी गड़बड़ी होने लग जाती है, हम खाना नहीं खा पाते, ठीक है। pH changes as the cause of tooth decay. यदि हमारे दांतों का जो है कि पीएच इंक्रीज़ हो जाता है तो क्या हो जाता है, हमारे दांत सड़ने लग जाते हैं, क्योंकि वहाँ हमारे जो, जो दांत होते हैं उसमें क्या हो जाता है, पीएच की वैल्यू इंक्रीज या डिक्रीज हो जाती है, ठीक है। Plants and animals are sensitive to pH changes. जो प्लांट्स होते हैं और जो एनिमल होते हैं वो क्या करते हैं, पीएच की वैल्यू को इंक्रीज, कैसे, मतलब ये है कि यदि प्लांट्स हमारे या फिर कोई एनिमल है, कोई एनिमल वगैरह ये सब जो होते हैं ये क्या होते हैं, पीएच को इंक्रीज़ करते हैं। जैसे कि जो मिट्टी होती है, मिट्टी में कभी जो है कि एसिडिक नेचर ज़्यादा हो जाता है तो उसे न्यूट्रलाइज किया जाता है, ठीक है, कैसे, बेस डालकर। Self defence by animal and plant through chemical warfare, where, warfare.
ठीक है। जो एनिमल वगैरह हो जो होते हैं, जैसे कि जो स्टिंग बी होता है, जो बी होती है ना, मक्खी होती है, जो दूसरी टाइप की मक्खी होती है, जो हमारे कहीं भी काट जाती है तो क्या हो जाता है, हमारी वही जगह क्या हो जाती है, सूज जाती है वो, ठीक है। सूज क्यों हो जाती है? क्योंकि उसके जो स्टिंग होता है ना, उस मक्खी का जो स्टिंग होता है उसके अंदर फॉर्मिक एसिड पाया जाता है। यदि आप कोई बेस सब्सटेंस अपने वही उसी जगह पे रफ कर लोगे ना, तो क्या हो जाएगा, वो सही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपने क्या कर दिया, उसे न्यूट्रलाइज कर दिया। Is that clear? तो यहाँ हमारा लेक्चर ख़त्म होता है और आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। Thank you and very much and best of luck, अपनी पढ़ाई करते रहिए।